आपका पास क्वेश्चन है find the order of K A of following compounds. आपके पास बेंजोइक एसिड के पैरा पे OCH3 है, बेंजोइक एसिड है, बेंजोइक एसिड के मेटा पे NO2 है, बेंजोइक एसिड के पैरा पे NO2 है, बेंजोइक एसिड ऑर्थो पे NO2 है। इन्हीं को इन्होंने first second third fourth fifth number दे दिया है और इसी को इन्होंने डिक्रीजिंग ऑर्डर में और इंक्रीजिंग ऑर्डर में कहानी समझा दी है। सब इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। एनालाइज करिए, सोचिएगा। Find the order of K A of the following compound. K A ये क्या होता है? किसी मॉलिक्यूल को एसिडिक, किसी मॉलिक्यूल के एसिडिक कैरेक्टर को अगर मेजर करना होगा तो दो यूनिट है, एक यूनिट कौन सा है के ए वैल्यू, दूसरी यूनिट कौन सी है पी के वैल्यू। मतलब कि किसी के एसिडिक कैरेक्टर को कैसे मेजर करते हैं, उसके के ए वैल्यू से मेजर करते हैं। जितना ज्यादा उसका के ए वैल्यू होगा मॉलिक्यूल का एसिडिक कैरेक्टर उतना ही ज्यादा होगा। लेकिन के ए वैल्यू अपने आप में काफी कम होता है, इसलिए इसका माइनस लॉग ले लेते हैं। अब minus log of K A value उसको जो नाम देते हैं वो क्या बोलते हैं, पी के ए वैल्यू। तो पी के वैल्यू के टर्म्स में एसिड का पी के वैल्यू की इनवर्स रिलेशन है, पी के वैल्यू जितना कम एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा, और पी के वैल्यू ज्यादा एसिडिक कैरेक्टर कम, ये देखना है। तो जो के ए वैल्यू का डायरेक्टली रिलेशन है, तो सबसे पहले तो हम डिक्रीजिंग ऑर्डर एसिडिक कैरेक्टर देख लेते हैं। तो सभी के सभी बेंजोइक एसिड के डेरिवेटिव हैं और जो बेंजोइक एसिड के डेरिवेटिव हैं उन्हीं में कुछ ना कुछ लगा रखा है। तो कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट आपने पढ़ रखा है कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप किसी भी रूप में लगे हुए होते हैं। इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप चाहे माइनस एम के रूप में लगे हों चाहे माइनस आई के रूप में लगे हों, एसिडिक कैरेक्टर बढ़ाते हैं। रेफरेंस वैल्यू थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन अगर इसी में इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगे हो किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से, तो एसिडिक कैरेक्टर क्या होगा, वो सबसे कम हो जाता है। तो इसी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग डोनेटिंग नेचर को देखना है। चूंकि अलग अलग पोजीशन पे है, ये पैरा पे है, ये मेटा पे है, ये ऑर्थो पे है, तो इसका मतलब अगेन कॉन्सेप्ट याद रखना है कि ऑर्थो ऑर्थो पैरा पे सारा इफेक्ट, मेटा पे केवल आई। और जो ऑर्थो पैरा पे सारा इफेक्ट, तो that means ये जो सी ओ, ओ सी थ्री है ये अपना प्लस एम दिखाएगा, साथ माइनस आई दिखाएगा, प्लस एम डोमिनेटिंग है, ये देखना है। यहाँ फिनाइल मतलब एच, यहाँ भी एच, यहाँ भी एच, तो यहाँ एच है क्या, ये आपका रेफरेंस वैल्यू है जो ना ही इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं ना ही इलेक्ट्रॉन खींच रहे हैं। क्योंकि ये मेटा पे है तो हमने आपसे बार बार क्या बोला है, ऑर्थो पैरा पे सारा इफेक्ट, मेटा पे केवल आई, तो यहाँ NO2 का केवल माइनस आई देखना है और कोई इफेक्ट नहीं देखना है। यहाँ क्या है NO2, ये NO2 का पैरा पे है तो माइनस एम माइनस आई दोनों देखना है, माइनस एम इंपॉर्टेंट है। ऑर्थो पैरा पर सारा इफेक्ट, मेटा पे केवल आई, ऑर्थो पैरा पे सारा इफेक्ट, तो इसका मतलब ऑर्थो पे सारा इफेक्ट, इसका minus I minus M minus M dominating है।
और सोचिए ये केसेस ऐसे हैं जिसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग लगे हैं, ये केस ऐसा है जिसमें इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग लगा है, ये केस ऐसा है जो रेफरेंस वैल्यू है। तो क्या इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग का एसिडिक कैरेक्टर ज्यादा नहीं हो गया? हो गया। और सोचिए ये मेटा पे है तो माइनस आई है, यहाँ ऑर्थो पैरा पे है माइनस एम है, तो ज्यादा एसिडिक होंगे, वो कम एसिडिक होंगे। और सोचिए माइनस एम माइनस एम बराबर है, माइनस आई दूर है, माइनस आई पास है, इसका एसिडिक कैरेक्टर सबसे ज्यादा बढ़ गया। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में सोचें तो हमारे पास सबसे ज्यादा होगा फिफ्थ, उसके बाद होगा फोर्थ, उसके बाद होगा थर्ड, यही तो होगा। और उसके बाद कहानी में ये दोनों किरदार आ जाए तो इसमें रेफरेंस है, इसमें इलेक्ट्रॉन डोनेशन है, रिपल्सन है, नहीं है, तो इसका मतलब बात हो जाएगी सेकंड की, उसके बाद हो जाएगी फर्स्ट की। तो ये हो गया डिक्रीजिंग। लेकिन दिक्कत क्या है, हमसे पूछा है सब में इंक्रीजिंग, हमसे पूछा है इंक्रीजिंग, तो उल्टा कर दो। तो सबसे कम एसिडिक कौन सा हो गया, फर्स्ट। तो फर्स्ट को देखो, यहाँ फर्स्ट है, यहाँ आपका फोर्थ है, यहाँ थर्ड है, यहाँ फिफ्थ है, एक ही आंसर बचा है, ये देख लो, इसी का उल्टा है, पहला, फिर उसका दूसरा, फिर उसके बाद तीसरा, उसके बाद तीसरा, फिर इसका चौथा, उसके बाद पांचवा, यही हमारा क्या है, आंसर है। तो कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए कि जब किसी मॉलिक्यूल के एसिडिक कैरेक्टर आपको निकालना है तो आपका सारा का सारा focus stability of conjugate base पे हो। हम समझाने के लिए जरूर ऐसा कह देते हैं कि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग एसिडिक कैरेक्टर बढ़ाएगा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग एसिडिक कैरेक्टर गिराएगा, लेकिन कायदे से अगर सब्जेक्टिव पेपर होता तो आपको प्रोटॉन को हटाकर उसके कॉन्जुगेट बेस बनाने थे और कॉन्जुगेट बेस बनाकर स्टेबिलिटी देखने हैं। और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो हाथ से प्रोटॉन को ढक दो और निगेटिव का सोच लो और सोचने के बाद स्टेबिलिटी कॉन्जुगेट बेस के ऊपर फोकस कर लो। बताओ फ्यूचर में इस तरह का क्वेश्चन आएगा, लगा लोगे? गुड।